अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको यहाँ पर बहुत सी जानकारियाँ मिलती हैं उपायों से संबंधित, Vastu ke upay, jyotish ke upay और इसके साथ-साथ मैजिकल नंबर्स। आज हम बात करेंगे वास्तु के उपायों के बारे में। अगर बच्चे पढ़ते नहीं हैं, अगर पेरेंट्स को ये टेंशन लगी रहती है कि उनके बच्चे रिजल्ट नहीं लेकर आ रहे, पढ़ नहीं रहे, तो वास्तु के अकॉर्डिंग क्या उपाय किए जा सकते हैं। वास्तु में ऐसे बहुत से उपाय हैं जो आप अलग-अलग तरीके से करके अपने जीवन में बहुत सारी चीज़ों को बदल सकते हैं। आज हम बात करेंगे सिर्फ बच्चों की, क्योंकि बच्चों का पढ़ाई में अगर मन ना लगे तो पेरेंट्स के मन में बिल्कुल टेंशन बनी रहती है। तो इस टेंशन को कैसे दूर किया जा सकता है, आज मैं आपकी इसी टेंशन को दूर करने के लिए कुछ वास्तु के रूल्स को फॉलो करने के लिए आपको बताऊंगी। अगर आप उनको फॉलो करते हैं तो आपके बच्चे ज़रूर पढ़ना शुरू कर देंगे, आपकी ये दिक्कत तो कम से कम दूर हो जाएगी। बच्चों के स्टडी रूम में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको रखना चाहिए और आपको उनके स्टडी टेबल का बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। उनका स्टडी टेबल एक ऐसी डायरेक्शन में होना चाहिए जो वास्तु के अनुरूप हो, यानी कि पढ़ाई के अनुरूप हो। अगर बच्चा पढ़ता नहीं है तो इसके पीछे का कारण उसका स्टडी टेबल हो सकता है या उसकी दिशा हो सकती है जहां वो बैठकर पढ़ता है। तो आपको स्टडी टेबल जो है या उसके पढ़ने का क्षेत्र जो है, उन दोनों को एक ऐसी दिशा में फिक्स कर देना चाहिए जहां से बहुत अच्छी सकारात्मक ऊर्जा आती है पढ़ाई को लेकर। वो क्षेत्र है वेस्ट साउथ वेस्ट का क्षेत्र। वेस्ट साउथ वेस्ट, यहाँ पर आप देख रहे हैं दिशाओं को मैंने निर्धारित किया है, जहाँ पर आपको रेड टिक नज़र आ रही है वो क्षेत्र है वेस्ट साउथ वेस्ट की दिशा। यहाँ पर अगर स्टडी टेबल है तो ऐसे में बच्चे की कंसंट्रेशन अच्छी रहती है, वो अपने स्किल्स को अच्छे से डेवलप कर सकता है, उसमें जो भी कैलिबर है, जो भी इंटेलिजेंस है, उसका भरपूर रूप से वो इस्तेमाल कर सकता है। यहाँ इस दिशा में बैठने से बच्चे पर स्ट्रेस नहीं आता और वो अपने काम को अच्छे ढंग से कर पाता है। दूसरी दिशा है नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन। इस दिशा में भी अगर बच्चे का स्टडी टेबल है तो वो बहुत अच्छे से पढ़ पाएगा। एक और बात आपको याद रखनी है, दिशाओं के अनुसार आपको घर की दिशा को देखना है। घर का वेस्ट साउथ वेस्ट डायरेक्शन और नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन। आप कमरे का मत देखें, घर को देखें। पूरे घर में कंपास लगाकर अच्छे ढंग से आप दिशा को देख लें और उसके बाद वहाँ पर उस बच्चे का स्टडी टेबल रख दें। ऐसा करने से उसको बहुत आराम मिलेगा, स्ट्रेस फ्री हो जाएगा वो और पढ़ने में उसको आसानी होगी।
आपको एक और बात को ध्यान में रखना है कि आजकल जो बच्चे हैं वो ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं। सबके लिए कंप्यूटर भी ज़रूरी है, मोबाइल भी ज़रूरी है, क्योंकि हर तरफ ऑनलाइन ही सब कुछ चल रहा है, जिसकी वजह से आपको कंप्यूटर की दिशा को भी निर्धारित करना चाहिए। उसके स्टडी टेबल के ऊपर ही कंप्यूटर हो तो इससे उसको आसानी रहती है। जो भी कंप्यूटर में वो देखेगा वो उसकी पढ़ाई से रिलेटेड ही होगा। ऐसा करने से बच्चों का कंसंट्रेशन बना रहता है और उनको पढ़ाई करने में मदद मिलती है। तो दिशाओं का बहुत बड़ा रोल है। अगर बच्चे सही ढंग से नहीं पढ़ते हैं तो इसका मतलब ये है कि उनकी दिशा ठीक नहीं है और वो कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे। चलिए, अभी हमने बात की है दिशाओं की। ये दो दिशाएं बहुत महत्वपूर्ण हैं अगर आप शिक्षा और ज्ञान में वृद्धि करना चाहते हो। इसके साथ साथ अब मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसे सिंबल्स जो अगर आप स्टडी टेबल के ऊपर रखते हो तो बच्चे की कंसंट्रेशन बहुत अच्छी रहती है। सबसे पहली वस्तु है क्रिस्टल का एक पिरामिड। आप उनके टेबल पर रख सकते हो, इससे उनकी कंसंट्रेशन बढ़ेगी, इससे उनके मन में पॉजिटिविटी आएगी और वो बहुत ध्यान लगाकर पढ़ पाएंगे। दूसरी जो वस्तु है, दूसरा जो सिंबल है वो है ग्लोब। ग्लोब को स्टडी टेबल पर रखने से बच्चों का ज्ञान बढ़ता है, बच्चे दूर-दूर के ज्ञान को लेने के लिए उत्साहित होते हैं और इससे उनके बंद पड़े हुए दिमाग के क्षेत्र का विकास होता है। तो ग्लोब एक बहुत ही अच्छा और मैजिकल सिंबल है। इससे उनके सबकॉन्शियस माइंड में इस बात की एनर्जी क्रिएट होती है कि उनको बहुत कुछ सीखना है और आगे बढ़ना है। तो पिरामिड और ग्लोब दो ऐसे सिंबल हैं, अगर स्टडी टेबल पर उनको रखा जाए तो वो बच्चे के माइंड की प्रोग्रामिंग को बदल सकते हैं। इस तरह से अगर बच्चे की कंसंट्रेशन और उसके दिमाग को विकसित करना चाहते हैं तो ये दो सिंबल और दो दिशाओं का खास ध्यान रखें। इसके साथ साथ एक और चीज़ जो हमें हमेशा याद रखनी चाहिए, बच्चों का रूम जो है वो बहुत साफ़ सुथरा होना चाहिए, स्टडी टेबल साफ़ सुथरा होना चाहिए, उस पर धूल नहीं होनी चाहिए, उस पर गंदगी नहीं होनी चाहिए। इसका अगर ध्यान रखा जाए तो वो भी एकाग्रता को बढ़ाता है, कंसंट्रेशन बढ़ती है। अगर आप भी अपने लाइफ में इन छोटे-छोटे टिप्स को अपनाते हैं, वास्तु के इन नियमों का पालन करते हैं, तो ज़रूर आपको इसके पॉजिटिव रिजल्ट्स मिल सकते हैं और जो टेंशन आपके मन में बच्चों को लेकर लगी रहती है वो दूर हो सकती है। तो करके देखें, अनुभवों को शेयर करें और बताएं कि आपको कैसे इसके रिजल्ट्स मिले हैं, क्योंकि बहुत मैजिकल है और छोटी-छोटी चीज़ों को अपनाकर अगर आप इतने बड़े-बड़े चेंजेस लाइफ में कर सकते हैं तो ज़रूर करने चाहिए। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले विषय के साथ। तब तक के लिए आपका धन्यवाद।